अंडरआर्म्स व चार खास अंगों से अगर आपके आती है बदबू तो आपको जो है अभी मैं आपको समाधान बताऊँगी कैसे जो आप इन बदबू से या फिर जो बहुत ज़्यादा चिपचिपाहट या फिर गर्मी में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, उससे आप कैसे अपने शरीर को बचा सकते हैं, कैसे इन चार ज़रूरी अंगों को आप कैसे बचा के रख सकते हैं, वो मैं अभी आपको बताऊँगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अंडर आर्म्स की। तो अंडर आर्म्स में जो है बहुत ज़्यादा बाल उगने स्टार्ट हो जाते हैं। हम जो है नहाते हैं फिर भी जो हमारे अंडर आर्म्स की बदबू है वो नहीं जाती है। तो आपको इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने अंडर आर्म्स के जो बाल हैं उनको सबसे पहले आपने काटना है। उसके बाद आपने जो है इसको अच्छे से साफ करना है साबुन के साथ। उसके बाद आपने क्या करना है, इसको अच्छे से साफ करने के बाद आपने लेना है नारियल का तेल। ये गोले का तेल जो है, नारियल का तेल होता है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है हमारी स्किन के लिए, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करने का ये काम करता है। तो आपने जो है इन बालों को हटाने के बाद अपनी जो अंडरआर्म्स में वहाँ पे जो है आपने इस तेल को लगाना है। तो ये जो तेल है बहुत ज़्यादा अच्छा होता है अंडरआर्म्स को सही करने के लिए, साफ करने के लिए। अगर काले रहते हैं, चिपचिपाहट बदबू बहुत ज़्यादा है, तो ये बैक्टीरियाज और जर्म्स को मारने का काम करता है और अंडरआर्म्स को जो है साफ बनाता है और बदबू भी इसमें से नहीं आती है। तो आपको थोड़ी देर के लिए इसे रखना है, फिर आपने जो है इसको साफ कर लेना है या फिर नहा लेना है। उसके बाद है दूसरा अंग, हमारा सबसे इंपॉर्टेंट अंग, वो होती है हमारी ब्रेस्ट। तो लड़कियां क्या करती है कि गर्मियों में क्या करती है, वो जो है पैडेड ब्रा पहनती है। तो पैडेड ब्रा पहनने की वजह से क्या होता है, उनको जो है बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, बहुत ज़्यादा पसीने आते हैं, जिसकी वजह से उस अंग पे जो है बैक्टीरियाज और जर्म्स जो है जमने लग जाते हैं या फिर आने लग जाते हैं। उसकी वजह से जो है वहाँ पर बहुत ज़्यादा बदबू आती है। तो उसको सही करने के लिए आप जो है पैडेड ब्रा बिल्कुल भी मत पहने, क्योंकि इसके नुकसान भी होते हैं। तो आपको क्या करना है, कॉटन की ब्रा जो होती है वो आपने लेनी है और वो जो है आपने गर्मियों में इसका इस्तेमाल करना है और गर्मियों में ही आपको ये पहननी है, तो आपको जो है पसीने से और बदबू से जो है राहत मिलेगी। तीसरी सबसे हमारे को इरिटेट करने वाली अंग है, जो हमारे सबसे इम्पोर्टेंट अंग है, वो होता है हमारा मुंह। तो अगर हमारे मुंह में से बहुत ज़्यादा बदबू आती है तो हम किसी के सामने खड़े भी नहीं रह पाते हैं। इसलिए आपकी मुंह की बदबू को सही करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है, आप जो है दिन में सुबह उठते ही जो है ये है नारियल का तेल, आपने जो है दो चम्मच नारियल का तेल अपने मुंह में डालना है। उसके बाद आपने जो है अपने मुंह में कुरला करना है अच्छे से। ये देखिए, आपने ऐसे जो है इस तरीके से आपने कुरला करना है अच्छे से। अगर आप इस तरीके से कुरला रोज सुबह उठ के करेंगे तो आपके जो मुंह की बदबू है वो जो है अभी ख़त्म हो जाएगी। और नारियल तेल के अंदर ऐसे गुण होते हैं जो जर्म्स और बैक्टीरिया को ख़त्म करने का काम करते हैं। मुंह में अगर सूजन आ गई है, पायरिया की समस्या है, तो उसको भी ये ख़त्म करने का काम करेगा। अगर फेस पर बहुत ज़्यादा पिंपल्स रहते हैं, ग्लो कम है, तो उसको ये ग्लो को भी लाने का मदद करेगा।
वाइट
और ये वाइट कलर अभी हमने ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर का डाला है, लेकिन अभी इनके मुंह से जो है ये सफ़ेद कलर में इसके अंदर बाहर आ जाएगा। उससे पहले आप जानिए कि चौथा अंग वो कौन सा है जो सबसे इम्पोर्टेंट अंग है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है हमारे पैर। तो जो हमारे पैर होते हैं उनमें जो है जूतों की वजह से बहुत ज़्यादा बदबू आना स्टार्ट हो जाती है। आप बिना सॉक्स के अगर शूज़ को पहनेंगे तो उनके अंदर बहुत ज़्यादा बदबू आने लग जाती है। और बदबू अगर पैरों में होएगी, जूतों में होएगी, तो उसकी वजह से फंगल इन्फेक्शन जो है आपके पैरों में हो सकता है, आपकी उंगलियों पर फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, आपके पैर जो है वो ख़राब हो सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जूते की बदबू ख़त्म करने के लिए आपको लेने हैं ऐसे टी बैग्स, ये कहीं से भी आपको बाज़ार से मिल जाएंगे। और वो जो है आपने पूरी रात के लिए जो है इन टी बैग्स को आपने अंदर ऐसे जो है जूतों के अंदर डाल देना है और दूसरा भी आपने ऐसा ही करना है। तो जब आप इस तरीके से टी बैग्स को अंदर डाल देंगे तो इससे क्या होगा कि जूते की बदबू जो टी बैग्स है वो जो है पूरा एब्जॉर्ब कर लेंगे और सुबह आप आसानी से इन जूतों को पहन पाएंगे। पांचवा अंग, और अभी मैं आपको अभी मुंह की बदबू के बारे में भी बताऊंगी कि कैसे जो ये ट्रांसपेरेंट सा नारियल का तेल वाइट कलर में निकल के बाहर आएगा। पांचवा अंग सबसे इम्पोर्टेंट अंग होता है महिलाओं के लिए, तो आपको उसकी कैसे केयर करनी चाहिए, या फिर जो है पुरुष भी होते हैं उनके भी जो है प्राइवेट पार्ट होता है उससे बहुत ज़्यादा बदबू आना स्टार्ट हो जाती है। तो उसको सही करने के लिए आपको क्या करना है, हमेशा जो है अपनी योनि को जो है साफ पानी से जो है आपने साफ करना है ऐसे। उसके बाद आपने क्या करना है, आपके जो अंडरगारमेंट्स होते हैं उनको जो है आपने दिन में दो बार ज़रूर चेंज करना है, क्योंकि अगर हम अंडरगारमेंट्स को चेंज नहीं करते हैं इसकी वजह से भी जो है बहुत ज़्यादा बदबू आना स्टार्ट हो जाती है योनि पे। अगर आप हम अपनी योनि का ख्याल नहीं रखते, अपने प्राइवेट पार्ट्स का ख्याल नहीं रखते हैं, तो उसकी वजह से आपको आगे चल के बहुत ज़्यादा समस्या हो सकती है। और आप हो सके तो अपने अंडरआर्म्स को जो है धूप में सुखाएं, क्योंकि अगर आप धूप में नहीं सुखाएंगे तो इनके ऊपर जो है बैक्टीरियाज रहने जमने लग जाएंगे, जर्म्स रहने लग जाएंगे, जिसकी वजह से इसके अंदर से बहुत ज़्यादा बदबू आना स्टार्ट हो जाएगी। तो आप जो है इस तरीके लड़कियां जो है इसको बाहर रखने से शर्माती है, लेकिन आप जो है इसको धूप में बाहर टांगने से मत शर्माइए, क्योंकि शर्म की वजह से आपका जो है आपके शरीर को ही दिक्कत हो सकती है।
लड़कियां शर्माती हैं।
तो आप जो है इसे धूप धूप में ज़रूर सुखाएं। अब मैं आपको दिखाती हूँ मुंह की बदबू कैसे जो है इस इस बर्तन में जो है बाहर निकल कर आएगी। तो अब देखिए इन्होंने जो है ट्रांसपेरेंट, यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट मैंने इनको नारियल का तेल पिलाया था, लेकिन खुद देखिए यहाँ पर मुंह के सारे जर्म्स और बैक्टीरिया गंदगी सारी बाहर निकल के आ चुकी हैं। तो आपको अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो इसे और लोगों कर पहुंचाइए। धन्यवाद।